Hello friends, welcome back to our channel. Hope you all are doing fine. So friends, आज के वीडियो में हम लोनावला के पास एक ऐसी जगा विजित करेंगे. जो किनारा धापा है उसके जस्ट ऑपिजित है और उस जगे का नाम है गोविन्दा रिसॉर्ट और यहाँ पे स्टी ऑप्शन्स भी अविलिबल है पर हम यहाँ पे गए थे गो कार्टिंग करने के लिए. यह जगा ओल्ड पूने हाइवे पे लुकेटेड है और हमें पूना से वहाँ जाने के लिए एक घंडा लग गया था. हमने हमारे चानल पे लुनावला के साइट सिंग और अक्तिविटीज के बारे में काफी सारे विडियो डाले हुए है आप चाहो तो वह सब देख सकते हो और हमारे चालें को सब्सक्राइब कर सकते हो और आज आज आपको एक ऐसी जगा दिखाएंगे लुनावला में यहांपे काफी स्पेस है पार्किंघ करने के लिए तो आपकी गारी यहांपे आराम से पार कर सकते हो और इस जगे का नाम गोविंता रसौum है और यहांपे स्टेantis अवेलिये है अगर आप चाहो तो यहांपेуск स्टेई बी कर सकते है टार उसके लिए अलग से एंट्री है पर हमने यहां पर स्टे नहीं किया था हम यहां पर बस गो काटिंग करने आय थे प्रकॉस हम लुनावला जा रहे थे और अन्द वे हम नहीं यह जगा देखी सब्सक्राइब आने के बाद आपको एक डेकलरेशन फॉर्म भर के देना पड़ता है और प्लस यहां पर कुछ रूल्स है जो आपको समझाते हैं उसके बाद आप जाके आपके टिकित्स ले सकते हैं और यहां के जो रेज से, for single sitter, it is Rs. 350 for 6 laps, और for double sitter, it is Rs. 450 for 6 laps. यह जगह काफी well maintained थी, और यहां का जो starf है, वो भी काफी full light है and helpful है. So overall, जब आप यहां पे जाते हो, I'm sure you'll have a nice time. Though the track is a little short, थोड़ा छोटा है, फिर भी काफी मसा आता है. So friends, अगर आपके साथ बच्चे है, या कुछ young people है, जो कुछ activity करना चाते है, this is a nice place for a stopover on the way from Pune to Lonavala. So friends, hope आपको ये video पसंद आई है, to watch all the vlogs about different places to visit in Lonavala. और अगर आप चाहो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ही कर सकते हैं, यहाँ पे काफी सारे अलग-अलग videos डाले हैं, about different restaurants and fathing places in and around Pune. Thanks a lot for watching friends.